आज मैं आपको एक ऐसी दिव्य चाय बनाना करके दिखाऊंगा जो चाय आपके हाल्ट में आयू ही ब्लोकेज को तोड़ देगा आपके बीपी को ठीक कर देगा और हाल्ट की कैसी भी समस्या क्यों ना हो उसकी समस्या को जो हो ठीक कर देगा और कोलेस्टोल जो है ना कोलेस् अतंकवादी हम किसको कहते हैं जो कोई पांचार दस आदमी मार देता उसको अतंकवादी का नाम देते हैं लेकिन कोलेस्ट्रोल एक ऐसी समस्या है जो की रोज की रोज पूरी दुनिया की बात नहीं करते अपने भारत में ही हजारों लोगों को मार देता है तो उस चाय को बन सकते हो किसी भी तरह से आप बनाओ आप एक गिलास पानी डाल करके और एक ऐसी जो दिवे जड़ी बुटी है उस जड़ी बुटी में से यदि आपका कोलेस्ट्रोल जादा है तो आप देड चमचे शुरुवात में दो चमची भी ले सकते हैं लेकिने थोड़ा थोड़ा ही तो क्या है आप एक चमची ले लें बहुत जादा नहीं एक चमच के आसपा से जो है इस पानी में डालें डाल करके उबार लें आपका दिल की किसी भी परकार की कोई भी बिमारी क्यों ना हो वो बिमारी आपकी रहेगी नहीं वास्तों में ही ये दिल के लिए अम्रित है त तो इसको आप एक ड़ेट चमच लेकर के पानी में इस तरह से उबालेए और उबाल करके फिर इसमें आप चाहें दूद भी डाल सकते हैं दूद जो है अब ये उबनने को है इसमें थोड़ा था दूद देखिये एक गिलास पानी में हमने थोड़ा हदू डाला है ये प्रण्याद्ट है तो आज आपको हम ऐसी दिव्वे चाय बना करके दिखा रहे हैं जिसको यादी आप पियेंगे रोज तो आपको हार्ट की कैसी भी समस्या क्यों नहीं क्यों आपका हार्ट क workshop कि क्म करता हो हार्ट में ब्लोकेज हो हास में कहूं उनमें बहुत सारा कॉलेस्ट्रोल हो इन सारी समस्याओं से आपको निजात मिलेगी और इस चाय को अगर आप लगातार पिएंगे तो ये आपको मरने नहीं देगी किसी भी तरह से हार्ट के अटेक जो हार्ट के अटेक से आप देख रहे हो आजे कितने नोजवान 20-20 साल के 25-30 साल के नोजवान जो है वो मर जाते हैं तो उन सारी समस्याओं को ये चाय आपकी ठीक कर देगी कुछ भी नया नहीं करना आपको बहुत ही आसान काम है जिस तरह से चाय बनाते हो तो एक गिलास पानी लिया एक डेट चमस ये जड़ी बुटी जो इसका नाम भी हम आपको बताएंगे लेकर के और सिर्फ आपे उबाले दूद डालना चाहें तो डालने बहुत बड़ या बात है जो चाय कि यादर जिन को है नहीं डालना चाहें तो कोई वह भी कोई बात अच्छा एक विशेश बात ध्यान में आपको रखनी है कि इसमें आप चाय बनाते हो तो चिन्नी नहीं डालनी आपको चिन्नी की जगह आप इसमें आप देशी खान डाल सकते हैं या मिस्री डाल सकते हैं इस तरह से करके आप इसको बनाएंगे और सुबह खाली पेट पी तो निश्चित रूप से आपका कोलेस्ट्रोल कितना ही क्यों न हो वो सारे का सारा कोलेस्ट्रोल जो आपका खतम हो जाएगा इस चाय को बहुत ज़्यदा उबालने की बिजूरत नहीं है आपको थोड़ी सी उबालने और उबाल करके ये हमारी भी अभी जो है उबलने को है हमने लगणियां थोड़ी सी कम लगा रखी है तो आज ज़्यदा तेज नहीं है गैस पे आपको मत्र और मत्र पंचर मिन्ट लगनी है मुश्किल से और उबाल करके इसको उबालना कितना है मनली जी आपने एक गिलास पानी और दूद एक गिलास के असपास दूनों आइट सहीं कि प्रस्ट करेंगा तो इसको आपकर चान चाहें तो आपको बना सकते हैं वहां पर आपको कैसे पीना है वह हम आपको बताएंगे अभी कि थोड़ी सी इसको गरμ जाणा तो नहीं देखिये छानने के बाद यह ऐसा लाल हो जाएगा चाए का जैसा ही रंग आएगा इसमें बिल्कुल जसे चाए बनाई हो आपने ऐसा ही रंग आएगा इसमें ये देखिये भी हम आपको इसमें दूसरे किलास में डाल करके दिखाएंगे ये कांच का गिलास है जैसे चाय का रंग होता है वैसा ही रंग होता है और बिना दूद के बनाएंगे तो बिलकुल खून के जैसा ही बनेगा ला लिए तो इसको आप रोज सुबह और शाम को खली पेट पियेंगे कि आपका बेंकर से बेंकर कोलेस्टल क्यों ना हुचाये वो कॉलेस्टल भी आपका ठीक हो जाएगा और जिनको समस्या ज्यादा है तो उनके लिए भी हम दवाईयasında blir हैं उन दवाईयों में जैसे की अकीक पिस्टी जो भी जो जिस जड़ी बुटी की चाए बनाई है यह ए औरहए र्जुन की चृट अरौ र्जुन की चृज वह बजार में मिल जाएगी यह देखिए अर्जुनו है यह यह अर्जुन के पेड़ करके पी है और ये दमाइया देखिए हम वह सभी तरह का कोई भी विवारी क्यों था करते हैं लेकिन हाल्ट के लिए जो है हल्ट के लिए जिनको जदाज समझा है उनके लिए जहर मुझा यह प्रवाल पिंपी बहुत का अच्छा काम करती है और उसमें जो है संग्यासु पिस्टी जो होती है वो भी बहुत अच्छा काम करती है और भी कई तरह के चूरणादी मिला करके समस्या के हिसाब से जो है हम उनको द्वाईय देते हैं मैं वैद आचारी अनुपम समालखा पानी पत हरियाना से तो आप हमारे इस वीडियो को जदा ज़्यादा सेर भी करें जिससे की एक जो बहंकर समस्याज समाज में है कोलेस्ट्रोल के कारण हार्ट अटेक के कारण दुनिया मर रही है वो मर ना मरे हमारे नोजवान और कनाल प्लस का भी बहुत धन्यवाद